न्यूज लीडर्स को सब्सक्राइब कीचे और पहला आइकन दबाना ना भूले उसी जहरीली प्रधार्थ का सेवन किया था जिसके बाद परिजनों दबारा उसे उपचार ही तू पांसे मल सामुदायक स्वास्त केंद्र लाया गया जहां उसका प्राथ में कुपचार कर उसकी इस्तिती देखते हुए उसे जेला स्पिताल रैफर किया गया है लेकिन प्रामाइक हुई म्रत्यू से परिवार सहित शेत्र में मातम पस्रा हुआ है फिलाल कारणों की सपस्ट जानकर अभी नहीं है पुलस द्वारा अविशक कारवाईकर जांच के बाद ही कुछ कहा ज़ा सकीगा शव का पोस्ट माटम किया जा चुका है पोस्ट माटम रिपोर का जाच की जा रही है तधा जांच की बाद ही सपस्ट हो पाएगा कि यूफती ने यह कदम क्यों ठाया यूफती द्वारा जहरीले प्रधार्त के सेवन के बाद हुई मौट से शेत्र में शोक की लहर चाए है यूफती के जहरीले प्रधार्त के सेवन की सूचना Som handwriting शूच कथा नहीं ले जा सकते यूवति के स्तिती गंफीर बनी हुई थी जिसके बाद उससे जिला स्पताल रैफर किया था लेकिन उसकी मृत्ती हुने के बाद पलिस द्वारा अपने इस्तर पर विभिन बिंदू पर जाच की जाएगी यूवति के अचानक उठाए गए इस कदम से परिचन एवं परिचित आश्चरी चकित है आपको बता दे कि पांसे मल्थाना शेत्र सहित जीले में अन्यस्थानों पर भी विभिन कारणों से कीटनाशक प्रधार्त के सेवन की घटाए पूर्व में भी हुई थी जिन में कुछ लोगों की जान बचाएगी जबकि कुछ लोगों ने अपनी जान कवाई है अचानक इस प्रकार का निर्णाय लेने से परिवार की सदस्यों को बेवजह परिशानी का सामना करना पड़ता है वही परिजनों को आर्थिक और मांसिक रूप से भी समस्या उधपन हो जाती है इसले समझदारी से निर्णाय लेकर स्वय एवं परिजनों को किसी भी प्रकार की समस्या तथा परिशानियों से बचाया जा सकता है यूती बयान देने की स्थिति में नहीं थी और उसकी हलत ज्यादा नाजूप होने से डाक्टर द्वारा उसे जिला स्पताल बढ़वानी रिफर किया गया था जहां उसकी इलाज के दोरान म्रत्य हो गई है अब कीन कारणों में से यूती ने दवी पिये हैं जिला स्पताल से मर्ग डाइरी प्राप्त होने पर यहां पर असल मर्ग कायम का जाच की जाएगी जो भी जाच में तथ्या आएंगे विदानिक कारवे की जाएगी